अध्याय 21, फिर उसने आख उठा कर धनवानों को अपना अपना दान भंडार में डालते देखा, उसने एक कंगाल विद्वा को भी उसमें दो दमडियां डालते देखा, तब उसने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि इस कंगाल विद्वा ने सबसे बढ़कर डाला, क्योंकि उन सबने अपनी अपनी बढ़ती में से दान में कुछ डाला है, परन्तु इसने अपनी घटी में से अपनी सारी जीवी का डाल दी है, जब कितने लोग मंदिर के विशे में कह रहे थे कि, वो कैसे सुन्दर पत्थरों और भेट की वस्तों से समारा गया है, तो उसने कहा, वे दिन आएंगे, जिनमें ये सब जो तुम देखते हो, उनमें से यहां किसी पत्थर पर पत्थर भी न छूटेगा, जो धाया न हे गुरू, ये सब कब होगा, और ये बातें जब पूरी होने पर होगी, तो उस समय का क्या चिन होगा, उसने कहा, चौकस रहो कि भरमाए न जाओ, क्योंकि बहुत तेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे, कि मैं वही हूँ, और ये भी कि समय निकट आ पहुचा है, तुम उनके प लडाईयों और बलवों की चर्चा सुनों, तो घबरा न जाना, क्योंकि इनका पहले होना अवश्य है, परन्तु उस समय तुरंत अंत न होगा, तब उसने उनसे कहा के, जाती पर जाती, और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा, और बड़े बड़े भूई डोल होगे, और जगह जगह अकाल और मरियां पढ़ेंगी, और आकाश से भयंकर बातें और बड़े बड़े चिन प्रगट होंगे, परन्तु इन सब बातों से पहले, वे मेरे नाम के कारण तुम्हें पकडेंगे, और सताएंगे, और पंचायतों में सौंपेंगे, और बंधी ग्रह मे डलवाएंगे, और राजाओं और हाकिमों के सामने ले जाएंगे, पर ये तुम्हारे लिए गवाही देने का अवसर हो जाएगा, इसलिए अपने मन में ठान रखो, कि हम पहले से उत्तर देने की चिन्ता न करेंगे, क्योंकि मैं तुम्हें ऐसा बोल और बुद्धी दूँगा, कि तुम्हारे सब विरोधी सामना या खंडन न कर सकेंगे, और तुम्हारे माता पिता और भाई और कुटुम्ब और मित्र भी तुम्हें पकड़वाएंगे, यहां तक की तुम्हें से कितनों को मरवा और मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे, परन्तु तुम्हारे सिर का एक बाल भी बांका न होगा, अपने धीरज से तुम अपने प्राणों को बचाए रखोगे, जब तुम यरूशलेम को सेनाओं से घिरा हुआ देखो, तो जान लेना कि उसका उजड़ जाना निकट है, तब जो यहूदिया में हों वो पहाडों पर भाग जाएं, और जो यरूशलेम के भीतर हों, वे बाहर निकल जाएं, और जो गावों में हों, वे उसमें न जाएं, इसे दिन होंगे, जिनमें लिखी हुई सब बातें पूरी हो जाएंगी। उन दिनों में जो गर्भवती और दूद पिलाती होंगी, उनके लिए हाए हाए। क्योंकि देश में बड़ा क्लेश और इन लोगों पर बड़ी आपत्ती होगी, वे तलवार के कौर हो जाएंगे। और सब देशों के लोगों में बंधुए होकर पहुचाए जाएंगे। और जब तक अन्य जातियों का समय पूरा न हो, तब तक यरूशलेम अन्य जातियों से रौदा जाएगा। और सूरज और चांद और तारों में चिन्न दिकाई देंगे। पृत्वी पर देश देश के लोगों को संकट होगा, क्योंकि वे समुद्र के गरजने और लहरों के खोला हल से खवरा जाएंगे। और भय के कारण और संसार पर आने वाली घटनाओं की बाट देखते देखते लोगों के जी में जी न रहेगा, क्योंकि आकाश की शक्तियां इलाई जाएंगे। तब वे मनुष्य के पुत्र को सामर्थ और बड़ी महिमा के साथ बादल पर आते देखेंगे। जब ये बातें होने लगें, तो सीधे होकर अपने सिर ऊपर उठाना, क्योंकि तुम्हारा छुटकारा निकट होगा। उसने उनसे एक दिस्टान्त भी कहा कि अंजीर के पेड़ और सब पेड़ों को देखो, जो ही उनकी कोंपले निकलती हैं, तो तुम देखकर आप ही जान लेते हो कि ग्रिश्मकाल निकट है। इसी रीती से जब तुम ये बातें होते देखो, तब जान लो कि परमेश्वर का राज्य निकट है। मैं तुम से सच कहता हूँ कि जब तक ये सब बातें न हो लें, तब तक इस पीड़ी का कदापी अंत न होगा। आकाश और पृत्वी तल जाएंगे, परन्तु मेरी बातें कभी न तलेंगी। इसलिए सावधान रहो, ऐसा न हो कि तुम्हारे मन, खुमार और मतवाले पन और इस जीवन की चिंताओं से सुस्थ हो जाएं। और वो दिन तुम पर फंदे की नाई अचानक आ पड़े। क्योंकि वो सारी पृत्वी के सब रहने वालों पर इसी प्रकार आ पड़ेगा। इसलिए जागते रहो और हर समय प्रार्थना करते रहो कि तुम इन सब आने वाली घटनाओं से बचने और मनुष्य के पुत्र के सामने खड़े होने के योग्य बनो। और वो दिन को मंदिर में उप्तेश करता था और रात को बाहर जाकर जैतून नाम पाहड पर रहा करता था और भोर को तड़के सब लोग उसकी सुनने के लिए मंदिर में उसके पास आया करते थे।